हेलो गाइस, आज हम लोग बात करेंगे रिलायंस कम्युनिकेशन के बारे में। रिलायंस कम्युनिकेशन का शेयर अगर हम लोग देखेंगे तो फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन पे ये स्टॉक UPPER CIRCUIT लगा रहा था और UPPER CIRCUIT लगाने की बहुत बड़ी वजह भी थी। देखिए, इस बार इस स्टॉक पे हो सकता है मोमेंटम यहाँ से तेज़ हो। क्यों हो, इसका कारण मैं आपको बताऊंगा। और जिन लोगों ने इस पे पैसे लगा रखे हैं उन लोगों के लिए बहुत बड़ी खबर है, और जो लोग इस पे पैसे लगाना चाहते हैं उन वो लोग थोड़ा सा ये वीडियो को पूरी तरीके से देख ले, समझ ले और उसके बाद इस स्टॉक पे पैसे लगाएंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। देखिए, इन्वेस्टमेंट तो इन सभी स्टॉक्स पे ऐसे बनता नहीं है, बट जो खबरें और जो अपडेट्स आती हैं उस अपडेट्स को ज़रूर आपके दिमाग पे रखना चाहिए। और जिन लोगों ने ऑलरेडी पोजीशन बना रखा है बहुत पहले से या फिर एक साल पहले, तो सभी लोगों का पैसा ओवरऑल लगभग सबों का पैसा डूबता हुआ ही नज़र आ रहा। मैं पाँच साल का चार्ट पैटर्न पे जब दिखाऊंगा तो ये स्टॉक पाँच सालों में स्टॉक कहाँ से कहाँ तक चला है आप देख पा रहे होंगे। और एज मैक्सिमम अगर देखा जाए तो बहुत सारे लोगों ने इस पे पैसा गंवाया है, पैसा कभी भी नहीं बनाया किसी टाइम फ्रेम पे। वो बड़े जो मछली हैं इस बाज़ार के, बड़े प्लेयर्स जो हैं वही लोग इन सभी स्टॉक्स पे पैसे बना पाते हैं। खबरों के दम पे स्टॉक चलता है और उसका फ़ायदा उन लोगों को ही होता है, छोटे निवेशक जो है उनको ये फ़ायदा नहीं मिल पाता। मैं आपको सारी वीडियो पे अपडेट बताऊंगा। सबसे पहले एक अपडेट देखिए। देखिए सबसे पहली अपडेट तो ये देख लीजिए कि आज आ, कल ये अपडेट छपी है और दोनों ही एक्सचेंजेस को ये खबर दी गई है, एनएसई और बीएसई दोनों ही एक्सचेंजेस को। ये बहुत बड़ा बहुत बड़ा इम्पैक्ट छोड़ सकता है। आज इसका शेड्यूल किया गया कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स की मीटिंग। जी हाँ, committee of creditor notice meeting of committee of creditors, जिन्होंने इनको पैसा दिया था रिलायंस कम्युनिकेशन को, schedule to be held on Monday 14 September 2020। तो आज का डेट और आज का जो मीटिंग है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट और काफ़ी ख़ास होगा। क्यों होगा इसके बारे में मैं बताता हूँ अभी थोड़ी देर पहले। देख लीजिए 25 मतलब ट्वेंटी फिफ्थ पच्चीसवां मीटिंग कंसिडर किया गया है, हेल्ड किया गया है और आज का डेट है। तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट क्यों हो जाता है इसको मैं इंक्लूड करूँगा एक खबर के साथ। देखिए ये पब्लिश की गई थी 2 सितंबर को। आपको याद होगा कि NCLT to rule if spectrum can be sold under the IBC Supreme Court. तो सुप्रीम कोर्ट के तरफ से जो आदेश दिया गया, इनको पता है कि स्पेक्ट्रम ही सबसे इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट है रिलायंस कम्युनिकेशन का, और डीओटी डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने इस चीज़ पे थोड़ी सी अड़चन लगाई थी कि ये जो बैंक्रप्सी कंपनी है रिलायंस कम्युनिकेशन, ये एजीआर ड्यूज़ के वजह से यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें दी गई है। The court order to adjust gross revenue dues to the telecom pronounced Tuesday comes as the breath to the telecom companies under the insolvency of Reliance Communication, uh, Videocon और अदर साइड में अगर देखा जाए तो Aircel whose spectrum has been picked up by the asset construction asset reconstruction company UVRCL. Supreme Court ने क्या कहा था? Supreme Court had earlier raised a question on trading of spectrum when the Department of Telecommunication highlighted the bankruptcy telecoms have not paid AGR dues of 40,000 crore का। ये ड्यूज़ नहीं पे किया गया था एजीआर, ये रेवेन्यू है, ग्रॉस रेवेन्यू है, ये पेड नहीं था, जिसके वजह से इनके स्पेक्ट्रम के ऐड करने पे, ये इंसॉल्वेंसी पे ऐड करने के वजह ऐड करने का जो प्रोसेस था उस पर इन्होंने अड़चन लगाई थी। तो बाद में क्या हुआ, the bench had earlier wondered why they had not made contingency provisions for the paying their AGR dues when the companies themselves had initiate a case consisting dues to be paid. Supreme Court had also remarked that the AGR dues will get and whipped up. The regulation professionals and the lenders of these ailing telecom have uh, argued that the spectrum was uh, precious natural resources which cannot be kept idle and they were well, well, well within their right to resign these rights to recover the dues of the corporate debtors. और लास्टली देखिए यहाँ पे आ, सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ को खारिज किया और आ, सुप्रीम कोर्ट ने ये चीज़ कहा है कि इसे ऐड किया जा सकता है। यहाँ पे हम लोग देख पाएंगे वो पॉइंट, देखिए Supreme Court has left it on the bankruptcy court to decide whether sales or transfers of the right to use the spectrums can be allowed under the insolvency law. तो ये अब तय कौन करेगी? बैंक्रप्सी कोर्ट, ठीक है, बैंक्रप्सी कोर्ट ये ट्रांसफ़र, ये स्पेक्ट्रम को अलाउ करती है इंसॉल्वेंसी में या नहीं करती है। तो जहाँ तक उम्मीद है कि इंसॉल्वेंसी में बैंक्रप्सी कोर्ट जो भी है वहाँ पे स्पेक्ट्रम को अलाउ किया जाना चाहिए। और आज की जो मीटिंग है रिलायंस कम्युनिकेशन की वो इसी के रिगार्डिंग होने वाली है। तो स्टॉक पे आपको तेज़ी देखने को मिल सकता। UPPER CIRCUIT तो फ्राइडे को ही लगा था, ये UPPER CIRCUIT कंसिस्टेंट हो सकता है और अगर ये UPPER CIRCUIT ऊपर की ओर जाता है तो सबसे पहला रेजिस्टेंस इसे फेस करना होगा दो रुपये पचपन पैसे का, उसके बाद दो रुपये पचहत्तर पैसे का। दो रुपये पचहत्तर पैसे से जब तक ऊपर ना निकले इस स्टॉक पे फिर से तेज़ी नहीं आएगी। ऐसे तो कोई भी टेक्निकल लेवल्स इन सभी स्टॉक्स पे बिल्कुल भी बिल्कुल भी मैच नहीं करता, फिर भी जिन लोगों ने इस पे होप एक बना के रखा कि स्टॉक शायद यहाँ से कुछ अच्छा कर जाए, तो देखिए अच्छा करने की बात तो अभी बिल्कुल भी नहीं हो सकती है, क्योंकि रिलायंस कम्युनिकेशन का जो बिज़नेस है वो बिज़नेस आपको पता होना चाहिए कि कंपनी कंसिस्टेंटली एकदम नेगेटिव इनका प्रॉफिट जा रहा, नेगेटिव।
देखिए मैं इनका अभी रिज़ल्ट हाल फ़िलहाल का दिखाता हूँ। देख लीजिए यहाँ पे, जी हाँ जी हाँ मार्च क्वार्टर तक का रिज़ल्ट देखिए। कंपनी कंसिस्टेंट लॉस पे जा रही है इवन सिंस फ्रॉम द 2017 आप देख लीजिए यहाँ पे कोई भी ऐसा क्वार्टर नहीं है जहाँ पे इन्होंने प्रॉफिट जो है वो प्लस पे कमाया बिफोर टैक्स। तो नेट प्रॉफिट कहाँ जाएगा आप खुद ही तय कर लीजिए। तीस हज़ार करोड़ की लॉस हुई थी, दस हज़ार करोड़ की लॉस, ठीक है। तो जो होप पे आप पैसे इस पे लगा रखें, डेफिनेटली आपने कुछ सोच के लगाया होगा और आज काफ़ी इंपॉर्टेंट डे होगा। इन सभी स्टॉक्स पे किसी तरह की रिकमेंडेशन नहीं बनती है। बहुत सारे लोग ऐसे ऐसे सोचते हैं कि शायद थोड़ा सा पार्टी फंड जैसा पैसा, आप जितना पैसा पार्टी पे पार्टीज़ ऑर्गेनाइज़ करने पे अपने अपने कैपेसिटीज़ के हिसाब से खर्च करते हैं, वैसा एक फ़ंड इन सभी स्टॉक्स पे लगा के छोड़ दिया जाता है। और उसके बाद अगर चला तो ठीक है और अगर नहीं भी चला तो हमें अपने पोर्टफोलियो पे ऐसा ऐसा मतलब नज़र नहीं आना चाहिए कि हमें काफ़ी लॉस हो रहा है। तो बहुत बड़े पैसे लगाने नहीं चाहिए इन सभी स्टॉक्स पे, ऐसा मेरा मानना है। मैं गलत भी हो सकता हूँ, आप आप, आपका सोच हो सकता है अच्छा हो जाए, आप अच्छा सोच रहे होंगे। तो रिलायंस कम्युनिकेशन पे डिसीजन लीजिए। आज एक काफ़ी इंपॉर्टेंट डे होगा इसके लिए। जो लोग इस पे पैसे लगाना चाहते हैं उनके लिए भी इम्पोर्टेंट खबर है, जो लोग ऑलरेडी इस पे पैसे लगा रखे हैं उनके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट खबर है। तो ये सभी चीज़ें हैं। आगे क्या होगा ये तो देखना होगा कि कौन सी कंपनी इसे हायर करती है और यहाँ पे पे करके इनके स्पेक्ट्रम और वगैरह एसेट जो भी है इनको ख़रीदती है। रिलायंस जियो का नाम बहुत बहुत बार आया है, लेकिन ये क्लियरेंस अभी तक नहीं आई कि रिलायंस जियो या फिर रिलायंस इंडस्ट्री के जो मालिक है मुकेश अंबानी जी, वो इसे परचेज करेंगे। ऐसी खबरें बहुत बार आ चुकी है, ऐसी पॉसिबिलिटी है, बट कंफर्मेशन कुछ भी नहीं है। तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए रिलायंस कम्युनिकेशन के लिए आज काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हो सकता है UPPER CIRCUIT यहाँ से कंटिन्यू रहे। तो डिसीजन लीजिए और इन्वेस्टमेंट कीजिए अपने हिसाब से सोच समझ के, ठीक है। किसी के कहने पे कोई भी स्टॉक्स पे, लेकिन एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा कि बहुत ज़्यादा पैसे इन सभी स्टॉक्स पे ना लगाइए। बहुत स्टॉक्स है मार्केट पे जो आपको श्योर शॉट, आपको गारंटी जैसा लगेगा, आपको कॉन्फिडेंस लगेगा। बहुत सारे निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक्स हैं जिस पे पैसे लगाने से हो सकता है आपका पैसा सुरक्षित रहे, ठीक है। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.